Hello friends, welcome to Aliscience. आज हम स्टडी करने वाले हैं कोशिका के बारे में, cell के बारे में। तो देखिए, जो कोशिका होती है उसका अध्ययन करना, कोशिका का अध्ययन करना, स्टडी ऑफ cell है, उसको हम कहेंगे साइटोलॉजी। और एक शब्द आपने और सुना होगा सेल बायोलॉजी। देखो, साइटोलॉजी और सेल बायोलॉजी में क्या डिफरेंस है? सेल बायोलॉजी यानी कोशिका विज्ञान, उसमें हम स्टडी करते हैं संरचना और कार्य का। केवल कोशिका की संरचना का अध्ययन करें तब तो क्या कहलाएगी, साइटोलॉजी कहलाएगी। लेकिन संरचना के साथ साथ में कार्य का अध्ययन, स्ट्रक्चर है उसके, उसके साथ साथ में उसकी फंक्शन है, उनके बारे में भी हम स्टडी करते हैं, तो उसको हम क्या कह देंगे, सेल बायोलॉजी कह देंगे। तो जो साइटोलॉजी होता है, कोशिका विज्ञान जो है, उसका फादर जनक किसे कहते हैं? ठीक है, साइटोलॉजी का नाम नहीं, सॉरी, जनक, साइटोलॉजी का यहाँ पर क्या आएगा, जनक। तो साइटोलॉजी का जो जनक है वो किसको कहते हैं, रॉबर्ट हुक को कहा जाता है। रॉबर्ट हुक को क्यों कहते हैं? क्योंकि सर्वप्रथम कोशिका को देखने का काम सबसे पहले जो डिस्कवर किया था cell को, उसने किसने किया था, रॉबर्ट हुक ने किया था। लेकिन रॉबर्ट हुक ने जो कोशिका देखी थी वो देखी थी कौन सी, मृत cell, डेड cell थी। ठीक है, डेड cell को उन्होंने देखा था और उनको कहाँ पर देखा था, जो कॉर्क होती है, ठीक है, उनके अंदर। अभी कॉर्क क्या होता है, कॉर्क आपने जो बोतलें हैं उनके अंदर देखा होगा, जो बोतल का लकड़ी का जो ढक्कन काम में लिया जाता है उनको कहा जाता है। तो कॉर्क के अंदर उन्होंने देखा था, ठीक है, तो मृत कोशिका को। लेकिन सबसे पहले फिर जीवित कोशिका को किसने देखा, तो जीवित कोशिका को देखने वाले हैं और हम श्रेय देंगे कोशिका, जीवित कोशिका की खोज का, वो है ए वी ल्यूवेनहॉक ने, ए वी ल्यूवेनहॉक ने। और उनको नाम दिया एनिमल क्यूल्स, एनिमल्स क्यूल नाम दिया था। और उनको कोशिका नाम, cell नाम किस कैसे पड़ा, तो रॉबर्ट हुक ने उनको एक सेला नाम दिया। सेला नाम क्यों दिया कि उन्होंने जब उन कोशिकाओं को देखा तो ऐसे छोटे छोटे कक्ष जैसे दिखाई देते, छोटे छोटे कमरे जैसे दिखाई देते, स्मॉल रूम जैसे दिखते हैं, इस वजह से उनको नाम दे दिया सेला। सेला का मतलब होता है स्मॉल रूम, स्मॉल चैम्बर्स। इस वजह से ये नाम किसने दिया था, रॉबर्ट हुक ने दिया था। और रॉबर्ट हुक की एक बुक है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, आप याद रखना चाहो तो रख सकते हो, माइक्रोग्राफिया। ठीक है, एग्जाम्स में नहीं पूछा जाता है, लेकिन फिर भी मान लो बाई चांस आप एक्स्ट्रा याद करना चाहे तो आप याद रख सकते हो, माइक्रोग्राफिया है। अब हम आ जाते हैं कोशिका सिद्धांत। ठीक है, जो कोशिका सिद्धांत है, Cell Theory है, वो किसके द्वारा दी गई, श्लीडेन और श्वान, दो साइंटिस्ट है, श्लीडेन और श्वान। स्लाइडेन भी लिख सकते हो आप, हिंदी में स्लाइडेन नाम भी मिल सकता है, ये नाम है इसका इंग्लिश में तो स्लीडेन मिल जाता है, कहीं पर स्लाइडेन मिल जाता है। तो श्लीडेन और श्वान है, उनको कोशिका सिद्धांत का जनक कहा जाता है, उनको उनके द्वारा दिया गया। अब ये कोशिका सिद्धांत कहता क्या है, ये कहता है कि कोशिका है ये हमारे जीवन की इकाई है, ये यूनिट ऑफ लाइफ है, फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ है। इसका मतलब क्या हुआ, हमारा कोई भी सजीव, चाहे हम हो, चाहे कोई पादप हो या कोई बैक्टीरिया हो, उन सभी का शरीर जो होता है ये कोशिका से मिलकर बना होता है और जो भी कार्य शरीर में हो रहे हैं वो कोशिका के द्वारा ही संपन्न हो रहे हैं। हम बोल देंगे कि ये स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट है, the structural and functional unit of life, वो कौन है, कोशिका, cell है। यानी संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई, सजीव की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई ये कोशिका होती है। दूसरा हम कह देते हैं कि जितनी भी कोशिकाएं हैं उनकी मूलभूत संरचना समान होती है।
हालांकि उनकी स्ट्रक्चर अलग अलग हो सकती है, जैसे हम आर पढ़ेंगे आरबीसी है, उनकी उभयावतल होती है, अपनी आरबीसी है बाई कॉनकेव होती है, कोई स्ट्रक्चर गोल होती है, किसी की जो होती है वर्गाकार होती है। तो ऐसे सबकी अलग अलग प्रकार की संरचना आकार हो सकता है, लेकिन उनकी मूलभूत संरचना सेम है। मूलभूत संरचना का मतलब क्या हुआ, सभी में जीव द्रव्य पाया जा रहा है, सभी में कोशिका झिल्ली है, किसी में कोशिका भित्ति भी है, तो मूलभूत संरचना सभी कोशिकाओं की समान होती है और वो उपापचयी रूप से भी क्या होते हैं, समान होते हैं, उपापचयी रूप से समान, मेटाबॉलिकली समान होते हैं। उपापचय का मतलब क्या हुआ कि उनके अंदर जो कार्बोहाइड्रेट है उनसे ऊर्जा प्राप्त की जा रही है, एटीपी से ऊर्जा प्राप्त की जा रही है, एटीपी का निर्माण कैसे हो रहा है, प्रोटीन कैसे बन रहा है, आरएनए कैसे बन रहा है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें उनमें क्या उपापचयी क्रियाओं के अंदर आती है और वो सभी क्रियाएं सभी कोशिकाओं के अंदर समान होती है। उनके अलावा हम बात करते हैं कि जितनी भी सजीव है उनका शरीर कोशिका से मिलकर बना है और उनके उत्पाद से बनकर बना होता है। Cell एंड their product ये बनाते हैं, कोई भी ऑर्गेनिज्म है उसकी बॉडी का फॉर्मेशन करते हैं। जैविक क्रियाएं जितनी भी होती है, ठीक है, वाइटल एक्टिविटी जितनी भी होती है, ये सब सजीव के शरीर के अंदर जो होती है वो सब किसके द्वारा होती है, कोशिका के द्वारा ही होती है। फॉर एग्जाम्पल हम श्वास लेते हैं, श्वास हमारे फेफड़ों में गई, फेफड़ों से ऑक्सीजन पूरी बॉडी में हर कोशिका तक पहुंच जाती है और फिर उस ऑक्सीजन को यूज में लेकर ऊर्जा प्राप्त की जाती है, श्वसन वाली प्रक्रिया में हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये पूरी प्रक्रिया जो जैविक क्रियाएं हैं ये सब कहाँ होती है, कोशिकाओं के अंदर ही होती है। और वंशागति के पदार्थ, जेनेटिक मटेरियल या हेरिडिटी मटेरियल, अनुवांशिक पदार्थ, वो भी कोशिका के अंदर ही पाए जाते हैं। इसको हम कहते हैं ना डीएनए। हालांकि जब ये कोशिका का सिद्धांत दिया गया था उस समय तक डीएनए की खोज नहीं हुई थी, लेकिन फिर भी उन्होंने क्या आइडिया लगाया कि इनमें अनुवांशिक पदार्थ जो होते हैं, जेनेटिक मटेरियल है, वो कहाँ पाए जाते हैं, कोशिका के अंदर ही पाए जाते हैं, ठीक है। एक साइंटिस्ट है, उनका नाम आपको याद रखना है रुडोल्फ विर्चो। हिंदी में लिखना चाहो तो ये नाम है रुडोल्फ विर्चो। तो रुडोल्फ विर्चो ने एक कथन दिया था, ओमनिस सेलुला ई सेलुला, ओमनिस सेलुला ई सेलुला। इसका मतलब क्या होता है, ओमनिस सेलुला का मतलब नई कोशिका का निर्माण होना। ये किससे होता है, ई सेलुला जो पहले से मौजूद है कोई कोशिका उससे होता है। फॉर एग्जाम्पल ये हमारे पास एक कोशिका है, ठीक है, ये विभाजन करी और नई दो कोशिका बना ली, तो इन दोनों कोशिका का निर्माण किससे हुआ है, इस कोशिका से हुआ है। तो हम क्या बोल देंगे, नई कोशिका का निर्माण पूर्ववर्ती कोशिका से होता है, new cell origin from old cell pre existing cell, ठीक है। अब इस इसको इनके साथ में जोड़ दिया गया, किसके साथ में जोड़ दिया गया, जो Cell Theory है उसके साथ में जोड़ दिया गया। अब उसका हम बोल देते हैं आधुनिक कोशिका सिद्धांत, मॉडर्न Cell Theory या cell प्रिंसिपल या cell डॉक्टराइन, और एक वर्ड और कहा जाता है इसको law of cell lineage. Cell principle हो गया, cell डॉक्टराइन हो गया और लॉ ऑफ Cell लीनिएज हो गया। तो ये सब नाम किसको दे दिए गए, कोशिका सिद्धांत को। जब उसके अंदर ये कथन हम एक्स्ट्रा जोड़ दें, यानी जो मॉडर्न कोशिका सिद्धांत, आधुनिक कोशिका सिद्धांत भी आप इसको बोल सकते हो। ओके, अब हम कोशिकाओं के आकार और आमाप के बारे में जान लेते हैं, शेप और साइज देखते हैं cell के। तो देखिए कोशिका का जो आकार है ये अलग अलग हो सकता है। कुछ कोशिकाएं उभयावतल होती है, बाय कॉनकेव होती है। जैसे इसका एग्जांपल है हमारे पास आरबीसी, इनकी दोनों सतह है वो इस तरह होती है, अंदर की दसी, अंदर की ओर दसी हुई, ठीक है। तो हम क्या बोल देंगे, ये बाई कॉनकेव है, प्लस इनका आकार हम बोलते हैं तश्तरी जैसा, तश्तरी नुमा होता है, ठीक है, डिस्क लाइक होता है ये, नेक्स्ट हम स्टडी करते हैं अमीबीय, अमीबोइड होती है कुछ सेल, जैसे हमारी डब्ल्यूबीसी। डब्ल्यूबीसी में आपको मैंने बताया था ग्रेनुलोसाइट, एग्रेनुलोसाइट होती है, तो उनका कोई निश्चित आकार नहीं होता है, तो वो अनियमित आकार की होती है और उनको कहा जाता है क्या, अमीबीय कोशिकाएं, अमीबोइड सेल्स जैसे हो गई। कुछ कोशिकाएं वो होती है लंबी और संकरी, लॉन्ग एंड नैरो होती है, जैसे स्तंभाकार, स्तंभ के जैसी, खंबे जैसी, कॉलम जैसी होती है। ये कहाँ पर होती है? ये उपकला ऊतक की जो स्तंभाकार कोशिकाएं हैं, स्तंभाकार उपकला ऊतक की कोशिकाएं, कॉलमनर एपिथेलियम उसकी सेल्स, इनका आकार कैसा होगा, लंबी और संकरी होगी। कुछ कोशिकाएं शाखित हो सकती है और लंबी हो सकती है, यानी उनमें ब्रांच निकल सकती है और लॉन्ग होगी। ये है न्यूरॉन, तंत्रिका कोशिका, जैसे मैंने डायग्राम में दिखाया। तो तंत्रिका कोशिकाओं में क्या होती है, इस तरह बहुत सारी शाखाएं निकली हुई होती है, फिर आगे चल के ये दुर्मिका बना लेती है, फिर तंत्रिकाक्ष भी बनाती है, ये भी इसकी शाखा है, तो तंत्रिकाक्ष बना रही है, एक्सोन बना रही है, डेंड्राइट्स बना रही है, ये सब उसके ब्रांच होते हैं। नेक्स्ट होता है कुछ कोशिकाएं दीर्घ होती है, लंबी होती है, पतली होती है और दीर्घ होती है, तो उनको बोल देते हैं दीर्घीकृत एलोंगेटेड सेल, एलोंगेटेड सेल, और वो है वाहिनिका, ठीक है। वाहिनी और वाहिनिका, ट्रेकिड एंड वेसल्स कहाँ पाए जाते हैं, ये होते हैं जाइलम के अंदर। तो जाइलम की जो वाहिनिका है, ट्रेकिड्स है, ये कैसी हो गई, एलोंगेटेड सेल हो गई। कुछ कोशिकाएं राउंड्स भी हो सकती है, गोलाकार हो सकती है। इसका एग्जाम्पल है पर्ण मध्योतक की कोशिकाएं, मेसोफिल की कोशिकाएं। मेसोफिल कहाँ होता है, जब हम पत्तियों की संरचना देखते हैं तो उसमें ऊपरी अधिचरम होती है और निचली अधिचरम होती है, अपर एपिडर्मिस होती है, लोअर एपिडर्मिस होती है, और इनके बीच में जो कोशिकाएं होती है उनका आकार कैसा होता है, गोलाकार होता है, और उनको हम कहेंगे मेसोफिल की कोशिकाएं, ठीक है। ये तो हो गया इनका आकार। इनके अलावा जैसे कुछ कोशिकाएं घनाभ भी हो सकती है, घन के आकृति जैसी, ठीक है, क्यूबोइडल होती है। एग्जाम्पल है हमारे पास बीटा सेल। बीटा सेल कहाँ पाई जाती है, ये होती है अग्नाशय के अंदर। अग्नाशय के अंदर होती है अल्फा कोशिकाएं, बीटा कोशिकाएं। जो बीटा कोशिकाएं उनसे इंसुलिन स्रावित होता है, इंसुलिन बनाने का काम करती है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं इनका जो आकृति है, लंबाई चौड़ाई है वो कैसे होती है। तो इनकी लंबाई चौड़ाई है वो काउंट करते हैं हम किसमें, माइक्रोमीटर में। म्यू का मतलब यहाँ पर है माइक्रोमीटर। अब ये मिली, माइक्रो, नैनो आपने नाम सुना होगा, बट फटाफट हम रिवीजन कर लेते हैं। तो देखो क्या होता है कि अगर आप दस के आगे तीन जीरो लगाते हैं, जिसको हम कहते हैं थाउजेंड, ठीक है, इसको आप बोल सकते हो दस की घात तीन। फिर दस के आगे हमने छः जीरो लगा दिए, ठीक है, इसको बोलते हैं मिलियन, ठीक है, इसको हम बोल देंगे दस की घात छः। फिर इसी तरह हमने दस के आगे कितने जीरो लगा दिए, हमने नौ जीरो लगा दिए, यानी दस की घात नौ, इसको बोल देते हैं बिलियन। ये थाउजेंड, ये मिलियन, ये बिलियन। इसी तरह होता है ट्रिलियन, दस की घात हो गई बारह, ठीक है। ये तो हो गई संख्या के अंदर अगर आप किसी चीज़ को काउंट कर रहे हो। अब लंबाई चौड़ाई में नापना है तो इनको कहा जाता है, ये जो हमारे पास हो जाता है इसको हम कहेंगे किलो, ठीक है, जैसे किलोमीटर, ठीक है, इसको हम कहते हैं मेगा, दस की घात छः को क्या बोल देंगे, मेगा। जैसे आप नाम सुना होगा मेगा बाइट, ठीक है, जैसे अपना जो नेट का रिचार्ज करते हैं तो पाँच सौ एम बी, छः सौ एम बी, एम का मतलब मेगा, बी का मतलब बाइट, तो मेगा बाइट हो गया। जी का मतलब क्या होता है, जी का मतलब होता है गीगा, जैसे जीबी होती है ना, एक जीबी नेट मिला है, दो जीबी नेट मिला है, तो जी का मतलब हो गया गीगा, और गीगा बाइट जीबी हम शॉर्ट में बोल देते हैं। गीगा मतलब होता है दस की घात नौ, और दस की घात होता है बारह, जिसको हम बोल देते हैं टेरा, ठीक है, टेरा। जैसे आपने सुना होगा एक टीबी की हार्ड डिस्क आती है, यानी आजकल जो कंप्यूटर में हार्ड डिस्क बनती है वो एक टीबी तक पहुंच जाती है, टेरा बाइट यानी दस की घात बारह। ये तो हो गए प्लस में मान रहे हैं, तब प्लस में मान रहे तब क्या हो जाएगा, किलो, मेगा, गीगा, टेरा। अगर हम इनको नेगेटिव में माने दस की घात माइनस तीन, दस की घात माइनस नौ, दस की घात माइनस छः आएगा पहले, फिर नौ, फिर दस की घात माइनस बारह। तो इसको हम कहते हैं मिली, ठीक है, जैसे मिलीमीटर आपने नाम सुना होगा, मिलीमीटर, ठीक है, इसको हम बोल देते हैं माइक्रो, म्यू एम, माइक्रो। फिर माइक्रो छोटा होता है क्या, नैनो, और दस की घात बारह है वो पिकोमीटर, पी एम, पिकोमीटर। जैसे आपने टेंथ क्लास में कहीं पढ़ा होगा कि जो हाइड्रोजन है उसके जो व्यास होता है, उसके परमाणु का, एटम का जो डायमीटर होता है वो कितना होता है, बारह, जो पिकोमीटर में काउंटिंग किया जाता है सत्रह पिकोमीटर के लगभग। तो ये चीज़ हो गई हमारे पास मिली, माइक्रो, नैनो, पिको। तो ये सब चीज़ें क्या है, माइक्रो के अंदर हम इनको नापेंगे। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, फॉर एग्जांपल दस की ए, हमारे पास सात म्यू एम, तो आप ऐसे लिख सकते हो सात म्यू की जगह पर आपको क्या लिखना है, दस की घात छः, क्योंकि और मीटर, दस की घात माइनस छः मीटर, ये आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो। एक और याद रखना, एक होता है एंगस्ट्रम जिसको हम ऐसे दिखाते हैं, वो होता है दस की घात माइनस दस मीटर, दस की घात माइनस दस मीटर। तो माइक्रोमीटर में हम क्या करते हैं, किसी भी कोशिका है उसका आकार नापते हैं, उसके आकृति साइज नापते हैं। तो सबसे छोटी कोशिका होती है वो होती है माइकोप्लाज्मा की, माइकोप्लाज्मा की वो होती है लगभग जीरो पॉइंट तीन म्यू एम के लगभग, ठीक है, जो यहाँ लिखा हुआ है। जीवाणु जो है बैक्टीरिया है उसकी कोशिका हो सकती है एक से लेकर पाँच म्यू एम के बीच में। आपको देखें जो एनसीईआरटी बुक है उसमें डायग्राम भी दिया हुआ है, वहां पर बैक्टीरिया के बारे में दिखाया हुआ है एक से लेकर दो म्यू एम ऐसे दिखाया हुआ है, ठीक है। तो अगर ऑप्शन में कहीं पर आपको ये मिले तो आपको ये सही करना, या ये मिले तो ये सही करना, दोनों ही जगह आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि हाँ आपको एक्सप्लेनेशन किया हुआ है वहां पर तो दिया हुआ है क्या तीन से पाँच म्यू एम, और डायग्राम उसमें दिया हुआ है एक से दो म्यू एम। तो इनकी जो आकार होता है जीवाणुओं का वो आप एक से लेकर दस म्यू एम के बीच में कितना भी हो सकता है, एक से लेकर दस म्यू एम के बीच में, ठीक है। जीवाणु की कोशिका से बड़ी कोशिका होती है किसकी, आरबीसी। हमारी जो आरबीसी है ये कितनी होती है, सात म्यू एम इनका आकार होता है, सात म्यू एम इनका डायमीटर जो व्यास होता है। वायरस है ये अकोशिकीय होता है, इनमें कोई कोशिका नहीं होती। ये अपवाद है किसका, जो कोशिका सिद्धांत है उसका अपवाद है, ए सेलुलर होता है वायरस। और जो वायरस है उसकी जो आकार है वो कितना होगा, उसका माप कितना होगा, वो होगा जीरो पॉइंट जीरो दो एम से जीरो पॉइंट दो म्यू एम तक होता है, काफ़ी छोटा होता है ये, ठीक है। स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स हम बोल सकते हैं अगर कोई हम लिविंग थिंग्स में काउंट, वैसे तो वायरस भी लिविंग थिंग्स में नहीं काम आता, लिविंग थिंग्स नहीं मानते इसको, यानी सजीव नहीं मानते, सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी है ये, लिविंग थिंग्स और नॉन लिविंग थिंग्स के बीच के कनेक्टिव लिंक होता है। P P L O pleuropneumonia like organism, pleuropneumonia समजीव, ये एक तरह के माइकोप्लाज्मा जैसे ही होते हैं और इनका आकार होता है कितना, जीरो पॉइंट वन म्यू एम होता है, जीरो पॉइंट वन म्यू एम होता है। अगर हम अपनी कोशिका की बात करें मानव की कोशिका में, तो मानव की कोशिका में सबसे लंबी जो कोशिका होती है वो किसकी होती है, हमारी न्यूरॉन की तंत्रिका कोशिका, जैसे ये वाली कोशिका मैंने यहाँ दिखाया है। तो मानव की जो तंत्रिका कोशिका है ये सबसे लंबी कोशिका है और उसका जो आकार कितना हो सकता है, वो लंबाई कितनी हो सकती है, वो हो सकती है नब्बे सेंटीमीटर तक लंबी जा सकती है। ये तो होगी लंबाई सबसे लंबी। अगर हम सबसे छोटी कोशिका बात करें तो मानव की सबसे छोटी कोशिका होती है मानव के स्पर्म, यानी हम उनको बोल देते हैं शुक्राणु। मानव के जो शुक्राणु होते हैं ये सबसे छोटी कोशिका काउंट की जाती है। और मानव की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होगी, मानव की सबसे बड़ी कोशिका होगी अंडाणु। तो देखो अंडाणु और शुक्राणु सबसे छोटी और सबसे बड़ी ये होती है, जिसको हम बोल देते हैं ओवम।
तो मानव का अंडाणु है, ये मानव की सबसे बड़ी कोशिका है। मानव की जो शुक्राणु है ये मानव की सबसे छोटी कोशिका, ना मानव की सबसे लंबी कोशिका है वो है न्यूरॉन तंत्रिका कोशिका। पादप कोशिका में आता है एसिटाबुलेरिया, सबसे बड़ी कोशिका, लंबी कोशिका काउंट की जाती है इसके, सॉरी बड़ी नहीं लंबी कोशिका काउंट की जाती है। और सबसे बड़ी जो कोशिका है, सबसे बड़ी कोशिका वो होता है शतुरमुर्ग का अंडा। शतुरमुर्ग का अंडा है, ये सबसे बड़ी कोशिका होती है। तो ये हो गया हमारे पास कोशिका का आकार हुआ है आमाप। ओके, अब हम कोशिकाओं के प्रकार के बारे में जान लेते हैं। एक साइंटिस्ट है जिनका नाम है C B van Niel. C B van Niel ने क्या किया, कोशिकाओं को दो भागों में विभक्त कर दिया है। एक कहलाती है प्रोकैरियोटिक कोशिका और दूसरी कहलाती है यूकैरियोटिक कोशिका। ठीक है, प्रोकैरियोट, प्रो का मतलब होता है क्या, यहाँ पर प्रो का मतलब होता है प्रीमिटिव, जिसको हिंदी में कह देते हैं आद्य, अल्प विकसित, लेस डेवलप्ड। ठीक है, यू, यू का मतलब क्या होता है, यू का मतलब होता है सत्य। ठीक है, और दूसरा नाम इसमें है कैरियोन, दोनों के अंदर है कैरियोन। आप नोट कर लें ये वर्ड बहुत ज़्यादा काम आएगा। ठीक है, कैरियोन का मतलब होता है केंद्रक, न्यूक्लियस, केंद्रक होता है, कैरियोन का मतलब न्यूक्लियस है। ठीक है, तो इनमें क्या होता है, सत्य प्रकार का केंद्रक नहीं पाया जाता, ट्रू न्यूक्लियस है ये एब्सेंट होता है। उस केंद्रक को हम कहते हैं केंद्रकाभ। केंद्रकाभ, देखो आब का मतलब किसी के सम्मान, किसी के जैसा। जैसे आप कहते हैं ना कि उसका चेहरा चांद के जैसा दिख रहा है, तो आप क्या बोलेंगे, चंद्राभ, चंद्राभ चेहरा है ना, तो चंद्र के जैसा, चंद्र, चंद्रमा के सम्मान। और इसको इंग्लिश में हम बोल देते हैं न्यूक्लियोइड, न्यूक्लियोइड। और ओइड का मतलब होता है किसी के जैसा, जैसे एंड्रॉइड, एंड्रॉइड में ओइड वर्ड आ रहा है, लिम्फोइड, लिम्फ के जैसा लिम्फोइड, ठीक है, माइलोइड, ऐसे कई वर्ड हम पढ़ेंगे, तो नोट कर लें। ओइड का मतलब क्या होता है, टू लाइक, किसी के जैसा, किसी के सम्मान, हिंदी में कहते हैं आब, चंद्राभ। ठीक है, तो इनमें केंद्रक रियल में नहीं पाया जाता, केंद्रक के जैसी स्ट्रक्चर होती है उसको नाम क्या दे देते हैं, केंद्रकाभ या न्यूक्लियोइड कह देते हैं। यानी इनमें इस तरह होता है कि जैसे प्रोकैरियोटिक कोशिका है उसमें बाहर कोशिका झिल्ली भी होती है, इनमें इस तरह केंद्रक नहीं पाया जाएगा, इस तरह केंद्रक नहीं होता, इनमें डायरेक्ट गुणसूत्र जो होते हैं वैसे ही नग्न अवस्था में पाए जाते हैं, और इस संरचना को पूरे को बोल देते हैं हम केंद्रकाभ। ठीक है, लेकिन अगर हम बात करें यूकैरियोटिक कोशिका, तो यूकैरियोटिक कोशिका में क्या होता है, जैसे हम पादप कोशिका की बात करें तो उसमें कोशिका भित्ति भी पाई जाती है, सेल वॉल भी प्रेजेंट होती है, और उसमें क्या होता है, जो न्यूक्लियस है उनके चारों ओर इस तरह झिल्ली पाई जाएगी। ठीक है, न्यूक्लियस के अराउंड मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है, तो ये ट्रू न्यूक्लियस होता है, तो इनमें ट्रू न्यूक्लियस प्रेजेंट है, सत्य प्रकार का केंद्रक उपस्थित होता है। इनके अलावा जितनी भी झिल्ली आबद्ध कोशिकांग है, यानी जिनमें चारों तरफ झिल्ली घेर कर एक संरचना बनती है, वो सब के सब कोशिकांग इनमें नहीं पाए जाते, किनमें, प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं पाए जाते। लेकिन अगर हम बात कर रहे हैं कि अगर झिल्ली आबद्ध कोशिका कौन कौन से हो गए, जैसे लाइसोसोम हो गया, गोल्जी बॉडी हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, हरित लवक हो गया, ठीक है, ये सब अंतःप्रद्रव्य जालिका हो गई, ये सब के सब इनमें उपस्थित रहेंगे यूकैरियोटिक कोशिका में, इनमें नहीं पाए जाएंगे। अब यूकैरियोटिक कोशिका प्रोकैरियोटिक कोशिका में ज़्यादा क्या अंतर होता है, तो हम इनके बारे में अब डिटेल से पढ़ने वाले हैं, तो आप इनके अंदर पहचान जाएंगे। तो इस वीडियो में हम इतना स्टडी करेंगे। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो कमेंट करके हमें जरूर बताएं, लाइक भी कर दें, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दें और अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद।